Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. और I think बहुत लोगों ने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बोला था कि उनके एग्जाम्स हैं, तो इसलिए जो September मंथ का वीडियो है वो तुरंत ही आ जाए। तो देखिए आज फर्स्ट अक्टूबर है और पूरा पूरा September मंथ की Current Affairs एक सिंगल Lecture में लेके आया हूँ, ठीक है। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट जरूर करूँगा, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा क्योंकि बहुत ही मेहनत से Lecture बनाया हुआ है। नहीं भी लाइक करोगे ना तो वीडियो के एंड में तो आप कर ही दोगे। इसका रीज़न ये है कि आपको Lecture बहुत पसंद आने वाला है, मैं पहले से ही बता रहा हूँ, ओके। क्योंकि यहाँ पर मैंने एक एक पॉइंट्स को कवर किया है, स्पोर्ट्स हो, अपॉइंटमेंट हो, इंटरनेशनल, नेशनल अफेयर्स, सब कुछ कवर किया है, बैंकिंग से लेके इकोनॉमिक्स से लेके everything has been covered in this lecture, okay. Lecture को एंड तक देखना अगर आप चाहते हो September मंथ पूरा एक सिंगल Lecture में अगर कंप्लीट हो जाए तो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं September मंथ में क्या-क्या चीज़ न्यूज़ में थी और उसको क्या-क्या आपको याद करना है, ओके। Let's start. सबसे पहली न्यूज़ जो है बहुत सिंपल सी है, जम्मू एंड कश्मीर का जो उधमपुर रेलवे स्टेशन है उसका नाम चेंज कर दिया गया है। अब नया नाम क्या है, that is captain Tushar Mahajan railway station. तो सीधा नाम पूछा जाएगा, आपको मार्क करना होगा captain Tushar Mahajan railway station, ठीक है। तो पहली चीज तो ये कि एक रेलवे स्टेशन का नाम नेम चेंज हुआ है, ओके। चलिए सेकेंड न्यूज में आते हैं। सेकेंड न्यूज है AFSPA से related. What is this? Armed forces special power act, ठीक है। मैं बता दूं ये न्यूज़ में क्यों है। ये इसलिए न्यूज़ में है क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने क्या किया है, जो AFSPA है इसको नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश में एक्सटेंड कर दिया है। अब सबसे पहले ये होता क्या है वो मैं बता देता हूँ आपको। 1958 में ये एक्ट बना था, ठीक है। पहली बात, इसका काम क्या है कि जो मिलिट्री रहती है उसको स्पेशल पावर्स दे दिए जाते हैं जहां पर भी ये एक्ट लागू होता है। मतलब जो भी डिस्टर्ब्ड एरियाज होते हैं वहां पर आसपा लगाया जाता है, ओके। और डिस्टर्ब्ड एरियाज में मिलिट्री के पास ज़्यादा पावर्स होते हैं, बेसिक आपको याद रखना है, ठीक है। एग्जाम पर्सपेक्टिव मैंने बता दिया न्यूज़ में क्यों है। क्वेश्चन इस तरह आ सकता है कि अभी एट प्रेजेंट किस किस स्टेट में आसपा लगा हुआ है एट प्रेजेंट, तो मैं बता देता हूं आपको, नागालैंड में है, ओके, मणिपुर में है, असम में है, जम्मू एंड कश्मीर जो यूनियन टेरिटरी है वहां पर है, और अरुणाचल प्रदेश में है। तो एट प्रेजेंट इतने स्टेट्स में आसपा लगा हुआ है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज में आते हैं। नेक्स्ट न्यूज है first green hydrogen fuel cell bus, जो भी रिसेंटली लॉन्च की है। किसने? पेट्रोलियम मिनिस्टर हरदीप सिंह पुरी जो हैं उन्होंने ही इसको लॉन्च किया है, दिल्ली से लॉन्च की गई है। और किसका ये इनिशिएटिव है? That is first green hydrogen fuel cell fuel cell bus जो इंडिया की है, इसको इसका ये इनिशिएटिव है इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन का, याद रखिए। तो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन का इनिशिएटिव है, तो पूछा सकता है आपसे कि ये किसका इनिशिएटिव है, तो आपको आंसर मार्क करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज में आते हैं। नेक्स्ट न्यूज क्या है, ये आ सकता है एग्जाम में, हम देखते हैं बहुत सारे एग्जाम्स में ऐसा क्वेश्चन आ जाता है कि अभी रिसेंटली देखिए यहाँ पे हाइकुन, ये हाइकुन क्या है, ये ताइवान ने हाइकुन डेवलप किया है, फर्स्ट डोमेस्टिकली बिल्ट सबमरीन है। तो पूछ सकते हैं ये किसकी फर्स्ट डोमेस्टिकली बिल्ट सबमरीन है, तो आंसर है ताइवान, जिसका नाम है हाइकुन, ठीक है। तो सिंपल सा क्वेश्चन आएगा, हाइकुन है क्या, ओके। चलिए सबमरीन है। अब आपको पता होगा इंडिया और कनाडा की टेंशन चल रही है, उसी बीच में एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज न्यूज में आ गई है, फाइव आईज इंटेलिजेंस अलायंस, ये न्यूज में चलने लगी है। What is this?
फाइव है, मतलब फाइव कंट्रीज होंगी, फाइव कंट्रीज हैं, US, UK, Canada, Australia and New Zealand, ये पांच कंट्रीज हैं, ठीक है। ये एस्टैब्लिश हुआ था ये अलायंस 1946 में टू शेयर इंटेलिजेंस, इंटेलिजेंस को शेयर करने के लिए ये अलायंस बनाया गया था। ऑफकोर्स उस टाइम पर किसको काउंटर करने के लिए, सोवियत यूनियन को काउंटर करने के लिए अलायंस बनाया गया है। अब देख रहे हैं आप इस समय, अ, कनाडा में एक डेथ हो गई है, ऑफकोर्स जिस पर ब्लेम इंडिया पे लगाया जा रहा है, जिसकी वजह से ये अलायंस जो है वो अभी वापस न्यूज़ में आ गया है कि ये अलायंस अब क्या एक्शन लेता है, क्योंकि इसमें कनाडा भी है। ओके, तो आपको याद रखना है what is this alliance. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है एम एस स्वामीनाथन का नाम आपने सुना होगा, he is known as India's father of green revolution. India's father of green revolution का नाम है एम एस स्वामीनाथन, जिसकी अभी रिसेंटली इनकी डेथ हो गई है, 98 ईयर्स में इनकी डेथ हुई है। तो ये याद रखना है, पूछा जा सकता है एम एस स्वामीनाथन कौन है। ओके, कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए, इंडिया के ग्रीन रेवोल्यूशन के हेड तो मैंने आपको बता दिए हैं, फादर जिनको कहा जाता है। ग्रीन रेवोल्यूशन के फादर किसको कहा जाता है, नॉट इंडिया, ओवरऑल वर्ल्ड की मैं बात कर रहा हूं, उनका नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। तो देखते हैं किस किस को ये पॉइंट भी पता है, क्योंकि एग्जाम के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट में आते हैं। नेक्स्ट कौन है, एक अमे अगे, अगेन एक इंपॉर्टेंट, अ, कार्टूनिस्ट है जिनका नाम है अजीत निनन। ओके, अभी इनकी भी डेथ हो गई है, तो पूछ सकते हैं अभी रिसेंटली अजीत निनन की डेथ हुई है, वो किस फील्ड से बिलोंग करते हैं, तो आंसर वुड बी कार्टूनिस्ट है। ओके, चलिए आगे आते हैं। नेक्स्ट मध्य प्रदेश के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडिया का स्मार्ट सिटी कॉन्क्लेव अभी 2023 में, अभी September में हुआ, इंदौर मध्य प्रदेश में हुआ है, ठीक है। और जब ये कॉन्क्लेव हो रहा था इसी टाइम पर अवार्ड्स भी दिए गए। किस चीज़ के अवार्ड दिए गए? स्मार्ट सिटी कॉन्क्लेव था, तो याद रखिएगा इंडिया स्मार्ट सिटीज अवार्ड 2022 इसी कॉन्क्लेव में दिए गए। इस कॉन्क्लेव के अकॉर्डिंग, और ये अनाउंस किसने किया award, ministry of housing and urban affair ने अनाउंस किया। कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए अभी at present ministry of housing and urban affair के मिनिस्टर कौन है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, जब ये अवार्ड दिए गए तो उसमें बेस्ट सिटी अवार्ड मिला इंदौर को, तो मैं देखिए इंदौर से लेक्चर ले रहा हूं मध्य प्रदेश से, तो इंदौर को ही ये अवार्ड मिला है। बेस्ट स्टेट अवार्ड किसको मिला है? मध्य प्रदेश को मिला है। तो ये भी मैं इंदौर से मध्य प्रदेश से लेक्चर ले रहा हूँ, मध्य प्रदेश देखिए हमारा बेस्ट स्टेट अवार्ड मिला है स्मार्ट सिटी की, स्मार्ट सिटी की बात करें तो, और यूनियन टेरिटरी में अवार्ड मिला है चंडीगढ़ को, तो ये आपको याद रखना है। और कॉन्क्लेव कहाँ हुई है? कॉन्क्लेव हुई है मध्य प्रदेश इंदौर में। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये भी मध्य प्रदेश के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, वैसे नॉर्मल भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ये एलिफेंट फेस्टिवल अभी रिसेंटली सेलिब्रेट किया गया कहां पर? बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में। जिसको नहीं पता, बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश के उमरिया डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। यहां पर एलिफेंट फेस्टिवल अभी बनाया गया है, इसलिए क्वेश्चन आ सकता है आपसे, ठीक है। नेक्स्ट, जो उड़ीसा से वीडियो देख रहे हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि first women speaker of Odisha assembly, पहली बार वुमेन स्पीकर बनी है उड़ीसा असेंबली के, इनका नाम पूछ सकते हैं परमीला मलिक, उनकी इमेज यहां बनी हुई है। ये क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम में आएगा, ठीक है, और ये स्टैटिक क्वेश्चन होगा, आपको मार्क करना पड़ेगा।
नेक्स्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है इंद्रजाल, मेरे लिए फेवरेट इंद्रजाल। ये क्या है? अब आप यहाँ पर देख सकते हैं इंद्रजाल क्या है, ये दिख रहा है आपको, ये है क्या बता देता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हैदराबाद फर्म है जिसका नाम है ग्रीन रोबोटिक्स, इन्होंने बनाया है इंडिया का पहला first AI artificial intelligence powered anti drone system, जिसका नाम रखा गया है इंद्रजाल। आप सोचोगे सर क्या है ये first AI powered anti drone system, मतलब क्या है? इसका मतलब यह ये ऐसी टेक्नोलॉजी है जो याद रखिएगा जो एनिमी का ड्रोन रहता है, ड्रोन्स रहते हैं, उसको डिटेक्ट कर लेगी और डिस्ट्रॉय भी कर देगी। ओके, तो डिटेक्ट और डिस्ट्रॉय कर देगी यूजिंग रेडियो फ्रीक्वेंसी, तो इसी के लिए कह रहे हैं इसको एंटी ड्रोन सिस्टम। तो India's first AI powered anti drone system जो है जिसका नाम है इंद्रजाल। पूछ सकते हैं ये इंद्रजाल है क्या। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, अभी रिसेंटली एशियान की समिट हुई, फोर्टी थर्ड एशियान समिट जो फिफ्थ September को हुई, इंडोनेशिया जकार्ता में हुई। तो पूछ सकते हैं कहाँ हुई है, इंडोनेशिया जकार्ता में। ओके, अब एशियान के साथ साथ दो समिट आपको और याद रखना है, इंडिया एशियान समिट जो ट्वेंटी समिट थी ये भी जकार्ता में हुई है, और एटीन्थ ईस्ट एशिया समिट 2023 ये भी जकार्ता में हुई है। तो याद रखिएगा सारा क्वेश्चन अगर एग्जाम में आता है, you have to mark the correct answer, that is Jakarta, that is Indonesia. Okay, prime minister Modi भी गए थे, ऑफकोर्स इंडिया एशियान समिट में वो गए थे और ईस्ट एशिया समिट में भी वो गए थे। ओके, चलिए नेक्स्ट, अभी आपको बता दूं जो जी ट्वेंटी की समिट चल रही थी, अभी आपने देखा दिल्ली में हुई, इसमें इंडिया का प्रेसिडेंसी जो है इसको नहीं पता वो थर्टीएथ नवंबर तक है, याद रखिएगा थर्टीएथ नवंबर 2023 तक है, ठीक है। इसलिए आप देखिए अभी September में मीटिंग हो गई जी ट्वेंटी की, उसके बाद फिर से मीटिंग चालू हो गई, fourth international infrastructure working group meeting. तो जो लोग डाउट में है सर मीटिंग तो खत्म हो गई, मीटिंग अभी भी देखिए चल रही है। और ये अभी मीटिंग कहाँ हुई है, ये हुई ट्वेंटी फर्स्ट September 2023 में हुई है, और ये मीटिंग हुई है खजुराहो मध्य प्रदेश में। ओके, तो इसीलिए जिसको डाउट था कि जी ट्वेंटी अभी हो गई है तो थर्टी नवंबर तक इंडिया के पास प्रेसिडेंसी है, तो मीटिंग्स इसलिए चल रही हैं। ओके, नेक्स्ट इंडिया ड्रोन शक्ति 2023 सीधा पूछा जाएगा कहाँ हो रहा है, ये गाजियाबाद यूपी में हो रहा है, गाजियाबाद में हो रहा है, याद रखिएगा, है ना। Indian air force Hindon airbase in Ghaziabad, ठीक है। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए ये गाजियाबाद है कहां पर, किस स्टेट में गाजियाबाद लोकेटेड है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करेंगे। ओके, इंडिया ड्रोन शक्ति 2023 अभी रिसेंटली यहीं पर हुआ है। ओके, चलिए आगे, this is very important. SBI ने लॉन्च किया है नेशन का फर्स्ट ट्रांजिट कार्ड। तो पूछ सकते हैं किसने लॉन्च किया इंडिया का पहला ट्रांजिट कार्ड, तो आंसर है एसबीआई। ट्रांजिट कार्ड होता क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। ट्रांजिट कार्ड क्या है, एक तरीके से डिजिटल टिकट फेयर पेमेंट है, एक सिंगल कार्ड दिया जाएगा आपको, ये कार्ड रहेगा जिससे आप क्या, अगर मान लो आप कोई भी ट्रांसपोर्ट यूज करो, चाहे आप बस यूज करो, मेट्रो यूज करो, वाटर फेरीज यूज करो, पार्किंग यूज करो, आप सिंगल कार्ड से पेमेंट दे सकते हो। ओके, तो इसी को कहा जा रहा है नेशन फर्स्ट ट्रांजिट कार्ड, जो कि किसने लॉन्च किया है, एसबीआई ने। तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है वरुणा 23। वरुणा मतलब ऑफकोर्स ये मिलिट्री एक्सरसाइज है। कौन सी मिलिट्री एक्सरसाइज है बता दूं, ये एक्सरसाइज है इंडिया और फ्रांस के बीच में एक नेवल एक्सरसाइज है। कौन सी एक्सरसाइज है, इंडिया एंड फ्रांस के बीच में नेवल एक्सरसाइज है, जो कि अभी रिसेंटली कंडक्ट की गई कहां पर, अरेबियन सी में। तो पूछ सकते हैं वरुणा 2023 किन दोनों के बीच में एक्सरसाइज है, इंडिया और फ्रांस के बीच में। ओके, नेक्स्ट है, सांची इंडिया की पहली सोलर सिटी बन गई है। जिसको नहीं पता, सांची मध्य प्रदेश में सिचुएटेड है। अभी शिवराज सिंह चौहान ने, ये जो मध्य प्रदेश के सीएम है, उन्होंने इनॉग्रेट किया है सांची, जो कि रायसेन में है, रायसेन डिस्ट्रिक्ट है मध्य प्रदेश का, वहां पर उन्होंने इनॉग्रेट किया इंडिया की पहली सोलर सिटी। ओके, तो ये भी आपको याद रखना है, अभी September मंथ में न्यूज़ में था। अब September मंथ में कुछ तीन जीआई टैग दिए गए September मंथ में, वो मैं आपको बता देता हूं। पहला है आंध्र प्रदेश को जीआई टैग दिया गया, किस चीज के लिए? अत्रियापुरम पोतारेकुलू। ओके, ये है क्या? देखिए एक मीठा सा आइटम है जो बना होता है राइस और गुड़ से, जैगरी मतलब राइस और गुड़ से मिलकर बना होता है, और इसको रिसेंटली जीआई टैग दिया गया आंध्र प्रदेश से। ठीक है, तो ये याद रखना है। दूसरा जीआई टैग जो अभी September में न्यूज़ था वो था उड़ीसा का जीआई टैग, नाम क्या है? कोरापुट काला जीरा राइस। तो काला जीरा राइस आप यहाँ पर देख सकते हैं, काला जीरा राइस है ये, और इसको प्रिंस ऑफ राइस कहा जाता है। इसको भी जीआई टैग अभी उड़ीसा से मिला है। और तीसरा जीआई टैग जो September मंथ में न्यूज़ में था वो तमिलनाडु का है, सलेम सागो, जिसको अपन लोग नॉर्थ इंडिया में साबूदाना कहते हैं। ओके, तो ये अभी इसको जीआई टैग मिला है। तो ये तीन आपको याद रखना है जो रिसेंटली जीआई टैग दिए गए हैं September मंथ में। ओके, नेक्स्ट है इंडिया का फर्स्ट लाइट हाउस फेस्टिवल। इंडिया का first light house festival. Okay, light house festival मतलब जो भी हिस्टोरिक लाइट हाउस है उनको टूरिज्म डेस्टिनेशन में ट्रांसफॉर्म किया जाएगा, उसी को कहा जा रहा है इंडिया का लाइट हाउस फेस्टिवल, जो फर्स्ट टाइम हो रहा है। कहाँ हो रहा है? हो रहा है गोवा में। कभी गोवा में जाना, लाइट हाउसेज आप देखोगे बड़े अच्छे सजा दिए गए थे। ओके, तो ये गोवा में हुआ, ये आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट आता है, अब देखिए अभी रिसेंटली सिंगापुर का प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हुआ, उसको किसने जीता? क्वेश्चन आंसर कोई September मंथ में इलेक्शन हुआ, तो आंसर है थर्मन शान मुर्गरत्नम। ओके, ये उनका पूरा नाम है, ठीक है, और इन्होंने अभी रिसेंटली सिंगापुर का प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जीता है। ओके, चलिए नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट है नागोर्नो काराबख कंफ्लिक्ट। ये कंफ्लिक्ट अभी September मंथ में वापस न्यूज में आ गया, पुराना कंफ्लिक्ट है। पूछा जाता है ये ये एरिया जो है ये किन दो कंट्रीज के बीच में कंफ्लिक्ट चलता रहता है? दो कंट्रीज है, अर्मेनिया और अजरबैजान। तो याद रखिएगा दोनों ए ए से हैं, इनके बीच का एक कंफ्लिक्ट जो है ये इस एरिया में कंफ्लिक्ट चलता ही रहता है। तो सीधा एक क्वेश्चन आ गया कंफ्लिक्ट किस रीजन से बिलोंग करता है। अब आप चाहें तो डिटेल में इस कंफ्लिक्ट की और डिटेल्स देख सकते हैं, बट अभी एग्जाम पर्सपेक्टिव से पूछे कंफ्लिक्ट किन दो कंट्रीज के बीच में, तो आपको रखना है डबल ए, ठीक है, दैट इज आर्मेनिया और अजरबैजान। ओके, नेक्स्ट है जॉर्जिया जो यूएसए में है, उसने डिक्लेयर किया October as Hindu heritage month. तो पूछ सकते हैं हिंदू हेरिटेज मंथ डिक्लेयर करने वाला कौन सा स्टेट है, तो करेक्ट आंसर जॉर्जिया जो कि यूएसए में लोकेटेड है। ओके, आगे बढ़ते हैं, आगे आप देख सकते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है टाइगर रिजर्व, नाम पढ़िए आप, दैट इज वीरांगना, याद रखिए वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व। अभी रिसेंटली इसको टाइगर रिजर्व का टैग मिला है। ओके, और ये मध्य प्रदेश में सिचुएटेड है। मध्य प्रदेश के तीन डिस्ट्रिक्ट सागर, दमोह और नरसिंहपुर के डिस्ट्रिक्ट में ये वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व है। इस टाइगर रिजर्व बनने से मध्य प्रदेश के सातवां टाइगर रिजर्व है, ये सेवेंथ टाइगर रिजर्व है इन मध्य प्रदेश। ओके, और मध्य प्रदेश की दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जहां पर इसका एरिया आ रहा है, वो दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नौरादेही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और दुर्गावती वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। इसी के एरिया के विदिन याद रखिएगा वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व जो है वो बनाया गया है। तो अभी रिसेंटली इसको टाइगर रिजर्व का स्टेटस मिल गया। तो मध्य प्रदेश में अब हो गए 6 से 7 टाइगर रिजर्व्स। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में आदि शंकराचार्य की स्टेच्यू बनाई गई है। ये स्टेच्यू कहा जा रहा है स्टेच्यू ऑफ वननेस, रिमेंबर ये बनाई गई है 108 फीट की और ये बनाई गई है किस डिस्ट्रिक्ट में? मध्य प्रदेश के खंडवा के डिस्ट्रिक्ट में, ओमकारेश्वर में। ओके, और ये स्टेचू, ये जो स्टेच्यू है अभी रिसेंटली इनॉग्रेट भी कर दी गई है बाय सीएम शिवराज सिंह चौहान। और आपको ये भी याद रखना है, इसके साथ साथ एक फाउंडेशन स्टोन रखा गया है किसका? अद्वैत लोक का। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है, ऐसे महाकाल लोक कॉरिडोर आपने देखा है, वैसे अद्वैत लोक कॉरिडोर भी डेवलप हो रहा है ओमकारेश्वर में। अगर मैं बात करूं आदि शंकराचार्य जी की, तो ये डिवोटी रहे हैं किसके? शिवा के। तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए आगे आते हैं, नेक्स्ट न्यूज में आते हैं। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 अभी रिसेंटली पब्लिश हुआ September में। इसको पब्लिश करता है W I P O, world intellectual property organisation, और इंडिया की रैंक थी फोर्टी रैंक थी out of 132 countries. Rank 1 पे जो था वो था स्विट्जरलैंड। कौन था? स्विट्जरलैंड, जो कि यूरोप में है। ओके, नेक्स्ट आता है प्राइम मिनिस्टर मोदी ने अटेंड की है इंटरनेशनल लॉयर्स कॉन्फ्रेंस। तो पूछ सकते हैं इंटरनेशनल लॉयर कॉन्फ्रेंस 2023 कहाँ हुई है? तो करेक्ट आंसर है न्यू दिल्ली, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने खुद अटेंड की है। ओके, नेक्स्ट कुछ दो बुक के नाम बता रहा हूं जो September मंथ पे न्यूज में थे। एक थे फायर ऑन द गंगा, ठीक है, ये पूछ सकते हैं इसके राइटर कौन है। इसके राइटर है राधिका अयंगर जो है वो राइटर है। इस बुक को अगर आप पढ़ोगे तो it is tells about the relationship between death and after life, उसके बीच का रिलेशनशिप है। Just remember the book name और ऑथर नेम, ठीक है। ऐसी एक और बुक है लेट्स मूव फॉरवर्ड। ओके, ये बुक जो है मैं बता दूं जॉइंटली एनसीईआरटी ने और यूनेस्को ने मिलकर क्रिएट की है। इस बुक में भी आप देखेंगे तो overall health children, school children की कैसी बेटर हो सकती है उसके बारे में यहाँ पर चीजें मेंशन की गई है लेट्स मूव फॉरवर्ड में। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है that is Nuakhai festival. This is important. दो फेस्टिवल की मैं बात करूंगा, एक है नौखाई फेस्टिवल। ओडिशा से जो स्टूडेंट्स देख रहे हैं उनको पता होगा इस फेस्टिवल के बारे में, क्योंकि ओडिशा का बड़ा मेनली फेस्टिवल है। झारखंड के भी कुछ एरियाज में सेलिब्रेट किया था, बट उड़ीसा का ये मेन फेस्टिवल है। It is agriculture festival. Okay, तो याद रखें नौखाई फेस्टिवल पूछ सकते हैं तो आंसर वुड बी उड़ीसा। झारखंड ऑप्शन नहीं देंगे वरना झारखंड के भी किसी किसी पार्ट में ये सेलिब्रेट किया जाता है। ओके, नेक्स्ट है बनगोस्ट एडवेंचर फेस्टिवल पूछ सकते हैं, ये किस यूनियन टेरिटरी में स्टैब्लिश किया गया, बनाया गया? ये बनाया गया जम्मू एंड कश्मीर में। ओके, एक तरीके से इसका काम जो था वो ट्राइबल कल्चर को प्रमोट करना, ओके, प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना लोकल आर्टिसन को जहां पर वो अपने ट्राइबल आर्ट्स और क्राफ्ट को दिखा सकें। और आप देख सकते हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर जो हैं जम्मू एंड कश्मीर के, उन वही इनाग्रेट कर रहे हैं। कमेंट बॉक्स में मुझे जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर का नाम कमेंट बॉक्स में आप मेंशन करिए। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है गवर्नमेंट ने लॉन्च किया, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है अभी रिसेंटली, किसान ऋण पोर्टल, घर घर केसीसी कैंपेन और विंच मैनुअल, ये तीन चीज अलग अलग लॉन्च की है। मैं तीनों आपको बड़ा बेसिक सा बताता हूं है क्या। किसान ऋण पोर्टल क्या है? एक पोर्टल है, ये तो समझ में आ रहा है। इस पोर्टल के थ्रू क्या किया जा रहा है? इट इज इस पोर्टल के थ्रू फार्मर्स को किस तरह हम एक्सेस दे सकें, क्या subsidise credit through Kisan credit card scheme. Kisan credit card scheme में इसमें फार्मर्स का पूरा डाटा आ जाएगा, जिससे क्या होगा उनको इजीली किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम में जो सब्सिडाइज उनको लोन्स नहीं मिल रहे हैं वो इजीली मिल सकेंगे, क्योंकि इसमें पूरा डाटा मेंशन रहेगा, किस किस को स्कीम्स मिली है नहीं मिली है, वो डाटा मेंशन रहेगा। वो इस पोर्टल बनाया गया है।
दूसरा है घर घर केसीसी अभियान। ये क्या है? ये अभियान के अंदर याद रखिएगा एक्चुअली बहुत सारे ऐसे बेनिफिशियरीज हैं अराउंड, अराउंड 1.5 करोड़ जो पीएम किसान स्कीम में तो हैं, ठीक है, लेकिन वो अभी केसीसी के अंदर कनेक्टेड नहीं है, that is Kisan credit, Kisan credit card scheme के अंदर कनेक्टेड नहीं है, तो इस कैंपेन के अंदर उनको कनेक्ट किया जाएगा। ओके, और थर्ड जो है that is winds, full form है weather information network data system, ठीक है, ये क्या है? इसके अंदर याद रखिएगा एक तरीके से ये एस्टेब्लिश किया जा रहा है ऑटोमेटिक वेदर स्टेशंस और रेन गॉज जो पंचायती और तालुक से कनेक्ट किए जाएंगे, जहां पर आपको ये पता चल पाएगा किस तरह का वेदर फोरकास्ट है, उसके हिसाब से आप कौन सी क्रॉप्स लगा सकते हैं, ये सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट टॉपिक क्या है उसको आप देख सकते हैं यहाँ पर, that is women reservation bill, ठीक है, हिंदी में कहा जा रहा है इसे क्या, नारी शक्ति वंदन अभि, अब, that is वंदन अधिनियम। ओके, तो ये क्या है, अभी रिसेंटली इसको प्रेसिडेंट ने भी एसेंट दे दिया है। Hundred twenty eighth constitution amendment bill था जिसमें 33% रिजर्वेशन है वुमेन्स को, कहाँ कहाँ, that is Lok Sabha में और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में। ओके, तो ये अभी रिसेंटली अब ये पास हो चुका है और ये, अ, अभी गवर्नमेंट अब ऑफिशियल नोटिफिकेशन इशू करेगा तब से लागू हो जाएगा। और ये 106 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है और बिल नंबर आपका रहेगा वन ट्वेंटी एट बिल था और अमेंडमेंट नंबर 106 है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ल्ड हेरिटेज साइट, अभी रिसेंटली दो नई वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर की गई है। यूनेस्को ने दो वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर की है, उनके नाम बताया तो मैं। एक है शांति निकेतन, ठीक है, याद रखिएगा फोर्टी फर्स्ट वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, ठीक है, इंडिया की ट्वेंटी फोर्टी फर्स्ट है ये, जो कि वेस्ट बंगाल में लोकेटेड है। और फोर्टी सेकेंड जो है वो है होयसला टेम्पल, जो कि कर्नाटका में लोकेटेड है। तो अभी रिसेंटली दो डिक्लेयर की गई हैं, तो अब 40 से 42 यूनेस्को द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हो गई हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। Old parliament versus new parliament debate जो है, मैं बता दूं, ओल्ड पार्लियामेंट जो है अब तो नए पार्लियामेंट में शिफ्ट हो गए हैं। ओल्ड पार्लियामेंट का नाम चेंज करके रख दिया गया है अब क्या, संविधान सदन। तो पूछ सकते हो ओल्ड पार्लियामेंट का नया नाम क्या रखा गया, संविधान सदन। ओल्ड पार्लियामेंट की बात करूं तो एडविन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर ने इसको बनाया था, या आर्किटेक्ट थे इसके, और इसको इनॉग्रेट किया था 1927 में। ओके, उस टाइम पे जो लॉर्ड इरविन थे वो वाइसरॉय थे, उन्होंने इनॉग्रेट किया था ओल्ड पार्लियामेंट को। अब तो हम नई पार्लियामेंट में शिफ्ट हो गए हैं। अगर आप नई पार्लियामेंट का हम डिटेल देखना चाहते हैं तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है, मैंने New Parliament पे एक डिटेल वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यशभूमि, यशोभूमि। ये क्या है? यशोभूमि अगर आप दिल्ली जाएंगे, दिल्ली के एयरपोर्ट जाएंगे, 10 किलोमीटर पे ही बना हुआ है। ये है क्या? ये है India's international convention and expo centre, जिसका नाम रखा गया यशोभूमि। प्राइम मिनिस्टर ने इसको इनॉग्रेट किया। ये होगा क्या यहाँ पर? यहाँ पर मीटिंग्स होगी, इंसेंटिव्स होगी, कॉन्फ्रेंस होंगी, एग्जीबिशन होंगे। शॉर्ट फॉर्म बोला जाए तो माइस, ग्लोबल स्केल, माइस कहा जा रहा है। माइस क्योंकि मीटिंग भी, इंसेंटिव्स भी है, कॉन्फ्रेंस भी और एग्जीबिशंस भी है, तो ग्लोबल स्केल में ये सब चीज़ें यहाँ पर होंगी। एक तरीके का वर्ल्ड का लार्जेस्ट है यशोभूमि। कभी टाइम मिले तो जाना, एयरपोर्ट से 10 किलोमीटर दूर पर ही बनाया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं। That is NITI Aayog ने लॉन्च, लॉन्च किया है उपक्ष नहीं सॉरी उपज, उपज, ये उपज क्या है? शॉर्ट फॉर्म है यूपीएजी। उपज का फुल फॉर्म है unified portal for agriculture statistics, ये इसका फुल फॉर्म है उपज। ये है क्या, नीति आयोग ने लॉन्च किया है। ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहां पर आप एग्रीकल्चर डाटा को मैनेज कर सकते हैं। तो एग्रीकल्चर डाटा को मैनेज करने के लिए उपज लॉन्च किया गया। पूछ सकते हो उपज क्या है, तो आपको फुल फॉर्म याद रखना है। ओके, चलिए नेक्स्ट है इंडिया ने इंडिया का पहला एयरबस जिसका नाम है सी टू नाइन्टी फाइव एयरक्राफ्ट, ये किन दोनों ने मिलकर ज्वाइंटली बनाया हुआ है? तो ज्वाइंटली पार्टनरशिप है इसमें यूरोपियन एविएशन लीडर एयरबेस की और साथ साथ में टाटा ग्रुप की, तो दोनों का ये एक ज्वाइंट पार्टनरशिप है। तो ये भी आपको याद रखना, पूछ सकते हैं नाम इसका, ठीक है। नेक्स्ट है Bharat the mother of democracy portal, ये अभी रिसेंटली लॉन्च किया है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने जब जी ट्वेंटी की समिट हो रही थी। ये पोर्टल है क्या, यहाँ पर बताया जाएगा history of democracy in India, मतलब सात हज़ार साल की पूरी डेमोक्रेसी शोकेस की जाएगी, इंडस वैली सिविलाइजेशन से लेकर 2019 तक की पूरी डेमोक्रेसी जो इंडिया की वो इस पोर्टल में शो की जा रही है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्या है, प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी जो है उन्होंने इनॉग्रेट किया है first global symposium on farmer rights in New Delhi. आप सोचेंगे ये सिंपोजियम क्या होता है, कॉन्फ्रेंस होती है। तो फा, फार्मर्स की कॉन्फ्रेंस जो है वो अभी रिसेंटली न्यू दिल्ली पे किसने इनॉग्रेट की है, दैट is Draupadi Murmu जी ने। ठीक है, आप आगे बढ़िए, फिर मैं आपको और आगे पढ़ाता हूँ। देखिए दिस इज इंपॉर्टेंट, अभी September मंथ चल रहा था, उसको डिक्लेयर किया गया है राष्ट्रीय पोषण माह। तो पूछ सकते हैं राष्ट्रीय पोषण माह जो है वो किस मंथ को डिक्लेयर किया जाता है, तो आंसर है September मंथ। और ये सिक्स्थ राष्ट्रीय पोषण माह चल रहा है 2023 में, सिक्स्थ टाइम डिक्लेयर किया गया। तो पूछा जाता है किस मंथ में डिक्लेयर किया जाता है, करेक्ट आंसर है September. Okay, next G twenty summit 2023 की मैं बात करता हूं। देखो मैंने जी ट्वेंटी समिट में एक डिटेल लेक्चर बना रखा है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप देख सकते हो। जैसे कि जी ट्वेंटी समिट इस बार इंडिया होस्ट कर रही थी, वेन्यू आप सबको पता है भारत मंडपम था, जो कि जिसको आप इंग्लिश में कह सकते हैं इंटरनेशनल एग्जीबिशन कन्वेंशन सेंटर, जो कि प्रगति मैदान दिल्ली में सिचुएटेड था। नाइन टेन September को मीटिंग हुई, ये एटीन्थ मीटिंग थी। ठीक है, तो ये मैंने ऑलरेडी पूरा और डिटेल में पढ़ाया हुआ है कि अब जी ट्वेंटी वन एक और मेंबर ऐड हो गया, जी ट्वेंटी वन हो गया है, वो अफ्रीकन यूनियन है। अफ्रीकन यूनियन में फिफ्टी फाइव मेंबर्स हैं और इसका हेडक्वार्टर जो अदिस अबाबा है। तो अभी रिसेंटली जो मेंबर ऐड हुआ है उसका नाम क्या है, अफ्रीकन यूनियन। ये भी मैं पढ़ा चुका हूँ। फिर मैंने आपको ये भी पढ़ाया था कि जी ट्वेंटी का एक मेजर आउटकम निकला था, that is India Middle East Europe economic corridor. ठीक है, ये क्या है, ये India, US, Saudi Arabia, European Union, UAE, France, Germany और इटली ने एक मिलकर एमओयू साइन किया जिसका नाम है India Middle East Europe economic corridor. इस कॉरिडोर के अंदर इंडिया को कनेक्ट किया जा रहा है यूरोप से, ठीक है, जहां पर ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर है, जहां पर आप रेलवे लाइंस और सी लेन्स के थ्रू ट्रांसपोर्टेशन कनेक्ट कर रहे हैं। मैं डायग्राम दिखाता हूं आपको, ठीक है, जिससे कि आपको एशिया, अरेबियन गल्फ और यूरोप तीनों में इकोनॉमिक इंटीग्रेशन हो सकेगा। ठीक है, कैसे, ये देख सकते हैं, मैप बना हुआ है, ये इंडिया है, देखिए यहाँ से पर्शियन गल्फ से होते हुए देख सकते हैं आप, ये पूरा यूरोप तक कनेक्ट हो रहा है। ठीक है, तो इसके लिए एमओयू साइन कर दिया गया है। इसको ये भी देखा रहा है जो चाइना का one belt one road initiative है उसका काउंटर है ये। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, इसी जी ट्वेंटी समिट में एक और इंपॉर्टेंट अचीवमेंट हुई है ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस।
इसके फाउंडिंग तीन मेंबर्स थे, that is India, Brazil and USA. और इसका काम नाम से पता चला बायोफ्यूल को अडॉप्ट करना, उसको प्रमोट करना। इसमें 19 कंट्रीज ने और 12 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से मिलके, याद रखिएगा, इस अलायंस को साइन किया है। सिर्फ जी ट्वेंटी के मेंबर्स नहीं, even non G twenty members like Bangladesh, उन लोगों ने भी इसको साइन किया है। तो आपको याद रखना जी ट्वेंटी के साथ साथ नॉन जी ट्वेंटी मेंबर्स ने भी इस अलायंस को साइन किया और इंडिया लेड इनिशिएटिव है ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस, ये भी याद रखना है। ओके, नेक्स्ट है इसी जी ट्वेंटी समिट में वर्ल्ड टॉलेस्ट नटराजा की स्टेच्यू जो है वो इंस्टॉल की गई है। कुछ लोग बोलेंगे सर 27 फीट की है, ये 28 फीट की है क्योंकि मैंने पीआईबी से डाटा निकाला है और पीआईबी ऑथेंटिक डाटा होता है। न्यूज़पेपर में कहीं कहीं 27 फीट भी दिया हुआ है, 28 फीट की वर्ल्ड की टॉलेस्ट नटराजा स्टेच्यू है, ठीक है। तो ये भी आपको पॉइंट याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे नेक्स्ट बात करता हूं मैं आरोग्य मैत्री क्यूब की। ये क्या है? ये इंडिया का वर्ल्ड, इंडिया का छोड़िए, इंडिया ने बिल्ड किया वर्ल्ड का फर्स्ट पोर्टेबल डिजास्टर हॉस्पिटल। तो देखिए कहीं ऐसे एरिया जहाँ पर फ्लड वगैरह कुछ चीज़ें हो जाती हैं तो वहाँ पर हमारे हॉस्पिटल कैसे पहुँचेगा, तो ये देखिए ड्रोन के थ्रू किस तरह हम ये अपने हॉस्पिटल जो चीज़ें हैं वो पहुँचा सकते हैं। इसका नाम रखा गया आरोग्य मैत्री क्यूब। ये जो डेवलप किया गया है, ये डेवलप किया गया प्रोजेक्ट भीष्म के अंदर। भीष्म का फुल फॉर्म है Bharat health initiative for Sahyog Hit and Maitri. Okay, तो उसके अंदर ये आरोग्य मैत्री क्यूब डेवलप किया गया। तो पूछ सकते हैं ये आरोग्य मैत्री क्यूब क्या है। ओके, आगे आप पढ़िए, मैं डिस्कस करता हूं। इंडिया का न्यू वॉरशिप जिसका नाम है महेंद्रगिरी। पूछ सकते हैं महेंद्रगिरी क्या है, वॉरशिप है ऐसा करके ऑप्शन देंगे। तो महेंद्रगिरी क्या है, इट्स अ वॉरशिप जो भी रिसेंटली मुंबई से लॉन्च किया गया है। ओके, चलिए नेक्स्ट है रिजर्वेशन। क्या इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी रिसेंटली होम मिनिस्ट्री ने 10% रिजर्वेशन दे दिया मेडिकल एजुकेशन में पौंडीचेरी गवर्नमेंट स्कूल ग्रेजुएट्स को। मतलब जो पौंडीचेरी के गवर्नमेंट स्कूल से ग्रेजुएट्स होंगे उनको 10% रिजर्वेशन मिलेगा मेडिकल एजुकेशन में। तो पूछ सकते हैं किस यूनियन टेरिटरी को मिला है, तो करेक्ट आंसर है पौंडीचेरी को मिला है ये। ओके, नेक्स्ट है एनसीईआरटी को डीम्ड यूनिवर्सिटी का स्टेटस दे दिया गया। किसको मिला है डीम्ड यूनिवर्सिटी का स्टेटस? एनसीईआरटी को। कमेंट बॉक्स में मुझे आप इनकी, इनका नाम बताइए जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं, इनका नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, नेक्स्ट इंडिया का लार्जेस्ट होम बिल्ट मतलब इंडिजीनियसली न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है वो ऑपरेशन स्टार्ट हो गया उसका। ये 700 मेगावाट न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है काकरापारा गुजरात में सिचुएटेड है और largestly domestically constructed nuclear facility in India. मतलब याद रखिएगा डोमेस्टिकली मतलब इंडिजीनियसली पूछा सकता है कि ऑपरेशन कहाँ पे स्टार्ट हुआ है, तो करेक्ट आंसर ककरापारा गुजरात में 700 मेगावाट न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है, ठीक है। तो कमर्शियली ऑपरेशन स्टार्ट भी हो गया, इंडिजीनियसली बिल्ड है इसलिए इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट है एविएशन मिनिस्टर, आप देख सकते हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, उन्होंने रिसेंटली एक एयरपोर्ट को इनॉग्रेट किया। पूछ सकते हैं एयरपोर्ट का नाम, ये कहाँ लोकेटेड है, उत्केला एयरपोर्ट। पूछेंगे ये कहाँ सिचुएटेड है, तो आपको करेक्ट आंसर मार्क करना पड़ेगा, दैट इज उड़ीसा। ओके, अब आगे रीड करिए, मैं पढ़ाता हूँ, ये स्कीम बड़ी इंपॉर्टेंट है।
It is PRIP scheme. Okay, PRIP scheme क्या है, फुल फॉर्म देखिए, promotion of research and innovation in para medtech sector, ये फुल फॉर्म है। इस स्कीम के अंदर आपको रिसर्च इंफ्रास्ट्रक्चर को स्ट्रेंथन किया जाएगा, सिंपल आपको याद रखना है। और ये स्कीम लॉन्च किसने की गई, मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल्स और फर्टिलाइजर जो है उन्होंने लॉन्च की है। कमेंट बॉक्स में आप मुझे मिनिस्टर बता दीजिए अभी एट प्रेजेंट कौन है केमिकल और फर्टिलाइजर्स के मिनिस्टर। तो सीधी सी बात है, इसमें क्या है, इन, रिसर्च इंफ्रास्ट्रक्चर को स्ट्रेंथन करने की बात की गई है। ओके, नेक्स्ट है मालविया मिशन। ये पूछा जाएगा मालविया मिशन किससे रिलेटेड है, नाम से तो समझ में भी नहीं आएगा। मदन मोहन मालविया का नाम आपने सुना होगा, उन्हीं के नाम पर मिशन है। इसके अंदर टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम है जो कि यूजीसी ने लॉन्च किया है और दिल्ली से ये चीज़ लॉन्च की गई है, एजुकेशन मिनिस्टर जो है उन्होंने लॉन्च किया है। ठीक है, तो क्या है ये, it's a teacher training programme, आपको सिर्फ इतना ही याद रखना है। ठीक है, आप आगे बढ़िए, मैं बताता हूं आपको। इंडिया का पहला फर्स्ट यूपीआई एटीएम, मतलब कार्ड ले जाने की जरूरत नहीं, यूपीआई के थ्रू आप पैसे निकाल सकते हो। इसको लॉन्च किसने किया है, हिताची और एनपीसीआई ने इसको लॉन्च किया है। तो इंडिया का फर्स्ट यूपीआई एटीएम जो है कार्डलेस कैश ट्रांसफर हो जाएगा, विड्रॉल हो जाएगा आपका। हिताची और एनपीसीआई ने मिलकर कन्वीनियंस के लिए इसको लॉन्च किया है। ओके, नेक्स्ट आप कुछ अपॉइंटमेंट देख लेते हैं। अभी रिसेंटली यूपीएससी के एक मेंबर अपॉइंट हुए जिनका नाम है दिनेश दासा। क्या नाम है? दिनेश दासा। पूछ सकते हैं कौन अभी रिसेंटली अपॉइंट हुए, तो इनका नाम है दिनेश दासा और मैं आपको बता दूं गुजरात से हैं। ठीक है, नेक्स्ट है press trust of India PTI से चेयरमैन अपॉइंट हुए हैं अभी रिसेंटली, इनका नाम है के एन शांता कुमार। याद है के एन शांता कुमार जो है वो अपॉइंट हुए पीटीआई के चेयरमैन। ओके, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के डायरेक्टर अपॉइंट हुए, इनका नाम है राहुल नवीन। याद रखिए राहुल नवीन इनका नाम है। Okay, next DG director general Akashvani, All India Radio आपने सुना होगा, वो अपॉइंट हुई, इनका नाम है वसुधा गुप्ता, अभी रिसेंटली अपॉइंटमेंट हुई है। Next FTTI Pune, that is film and television institute of India, इसके रिसेंटली प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए, इनका नाम है आर माधवन। आई होप इनकी आपने रहना है तेरे दिल में मूवी देखी होगी, वो अभी अपॉइंट हुए हैं। अभी रॉकेटरी भी इनकी मूवी आई है जिसपे इनको नेशनल अवार्ड भी मिला है। नेक्स्ट है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो पीआईबी के चेयरमैन अपॉइंट हुए जिनका नाम है मनीष देसाई। ओके, चलिए जय वर्मा सिन्हा भी रिसेंटली अपॉइंट हुई है, फर्स्ट वुमेन चेयरपर्सन है रेलवे बोर्ड की। तो पहली बार कोई वुमेन रेलवे बोर्ड की चेयरमैन बनी, इनका नाम है जय वर्मा। ओके, नेक्स्ट आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर, इनका नाम है एम राजेश्वर राव, इनको वन ईयर का टर्म जो है इनका एक्सटेंड कर दिया गया है। तो पूछ सकते हैं अभी रिसेंटली किसका टर्म एक्सटेंड किया गया है, तो याद रखिएगा इनका टर्म एक्सटेंड किया गया जो कि डेप्यूटी गवर्नर है। मुझे कमेंट बॉक्स में आप आरबीआई के गवर्नर का नाम मेंशन करिए। ओके, मैथमेटिशियन है, अब इनको रिसेंटली देखिए अवार्ड मिला है, सशस्त्र रामानुजन प्राइज 2023 किसको मिला है? मैथमेटिशियन है जिसका नाम है रुई जियांग जैंग, याद रखिएगा इनको ही अवार्ड मिला है। तो ऑप्शन देख के पहचान जाना, that is sufficient. Okay, next है वहीदा रहमान, इनको Dada Saheb Phalke life time achievement award मिला है, तो ये आपको नाम याद रखना है। और इवन इनको पद्मश्री और पद्म भूषण भी मिल चुका है, पद्मश्री 1972 में और पद्म भूषण 2011 में। तो अभी रिसेंटली इनको Dada Saheb Phalke life time achievement award दिया गया है। ओके, नेक्स्ट है स्वाति नायक जो उड़ीसा से, उनके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है क्योंकि इनको नॉर्मन बोरलॉग फील्ड अवार्ड 2023 दिया गया, उड़ीसा से बिलोंग करती हैं।
और नॉर्मन बोरलॉग की बात कहूँ तो नोबल साइंटिस्ट हैं, एग्रीकल्चर फील्ड में उन्होंने बहुत कुछ काम किया हुआ है। और स्वाति नायक को इसलिए मिला है for इस field of agriculture and food production की फील्ड की वजह से उनको ये अवार्ड दिया गया है। तो ये क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। ओके, नेक्स्ट है रैम, रमन मैग्सेसे अवार्ड 2023, इसमें चार लोग को मिला है। सिक्सटी फिफ्थ अवार्ड जो था चार लोग को मिला है। एक इंडिया का है वो याद रखना आपको, डॉक्टर रवि कनन, इनका नाम जरूर याद रखना है क्योंकि ये इंडियन है जिसको ये अवार्ड मिला है। ओके, नेक्स्ट याद रखिए प्रिया सेन का नाम याद रखना, मिस अर्थ इंडिया 2023 बनी है, ये राजस्थान से बिलोंग करती हैं। Just remember the name, question आ सकता है आपसे। ओके, नेक्स्ट देखिए एक बड़ा इंपॉर्टेंट, आप पढ़िए इसको, बड़ा इंटरेस्टिंग है, जो साउथ से एपीजे अब्दुल कलाम का नाम आपने ज़रूर सुना होगा। Cochin University of Science and Technology है, उन्होंने रिसर्चर्स ने एक नया मैरीन त्राडिगेड स्पीशीज, याद रखिएगा त्रा, त्राड, त्राडिगेड, त्राडिगेड स्पीशीज है, ये एक माइक्रोस्कोपिक स्पीशीज होती है, छोटी सी स्पीशीज है, उसका नाम उन्होंने एपीजे अब्दुल कलाम के नाम पे रखा है। नाम देख सकते हैं क्या है, that is बेटलीपिस कलामी। ओके, तो पूछ सकते हैं कि किसके नाम पे रखा गया है, तो आंसर वुड बी एपीजे अब्दुल कलाम। कलामी से ही पता चला एपीजे अब्दुल कलाम। ओके, नेक्स्ट है अभी कुछ डेज बनाए गए, जैसे टीचर्स डे 2023 फिफ्थ September को सेलिब्रेट किया जाता है। थीम थी teachers at the heart of education recovery. Okay, themes just याद करते आना। हिंदी दिवस 2023 14 September को सेलिब्रेट किया गया। थीम था traditional knowledge to artificial intelligence. Okay, next था नेशनल इंजीनियर्स डे 2023 15 September को सेलिब्रेट किया गया। थीम था engineering for a sustainable future. Okay, मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ इंजीनियर डे हम किसके नाम पर सेलिब्रेट करते हैं, उनका नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, नेक्स्ट है वर्ल्ड ओजोन डे 2023 हम 16 September को सेलिब्रेट करते हैं। इस बार की थीम थी Montreal protocol fixing the ozone layer and reducing the climate change. Okay, इस बार की थीम थी। ओके, नेक्स्ट है वर्ल्ड टूरिज्म डे 2023, इस बार 27 September को हम सेलिब्रेट करते हैं। थीम थी टूरिज्म एंड ग्रीन इन्वेस्टमेंट। क्या थी? टूरिज्म एंड ग्रीन इन्वेस्टमेंट। तो ये इतने इंपॉर्टेंट डेज आपको याद रखने हैं। अब आते हैं हम स्पोर्ट्स के सेगमेंट में, ठीक है, स्पोर्ट्स सेगमेंट देख लेते हैं। आईएसएसएफ वर्ल्ड चैंपियनशिप 2023 हुई कहां पर? बाकू अजरबैजान में, जो कि 14 अगस्त से चल रही थी और फर्स्ट September में कंप्लीट हुई। और इंडिया ने टोटल 14 मेडल जीते, 6 गोल्ड और 8 ब्रॉन्ज मेडल, सिल्वर 0 थे। ओके, इंडिया की रैंक थर्ड रही, ये लिख लेना आप, और चाइना जो था वो रैंक 1 पे था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, आईसीसी ने अभी मेंस क्रिकेट वर्ल्ड कप होने वाला है, आपको पता होगा इंडिया में हो रहा है, वार्म अप चल रहे हैं, मैच भी होने वाला है, देखते हैं कौन फाइनल जीतता है, है ना। और इसका ऑफिशियल एंथम क्या नाम क्या है? दिल जश्न बोले। आई होप आपने देखा होगा, लेकिन देख घुमा के जो गाना था पुराना वाला, जिस पुराने से क्रिकेट फॉलो कर रहा है वो ज़्यादा बेटर था मेरे अकॉर्डिंग। अब आप देख सकते हैं दिल जश्न बोले भी आप सुन सकते हैं, आपका टाइम हो तो। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी अभी वाराणसी गए थे, उन्होंने वहां पर फाउंडेशन स्टोन रखा है किसका? इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम का। तो पूछ सकते हैं इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम कहाँ बनने वाला है? वाराणसी में। अब देखिए अपनी लोकसभा कॉन्स्टिट्यूंसी में एक इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम भी बनेगा, करीबन 450 करोड़ का स्टेडियम है, 30,000 की सिटिंग कैपेसिटी यहाँ पर होगी। ओके, नेक्स्ट है Indian India's Grand Prix 2023, first time India में ग्रैंड प्रिक्स 2023 हुआ और ये हुआ नोएडा यूपी में, ठीक है। बुद्ध सर्किट आपने सुना होगा, वहां पर ये इवेंट हुआ और इसको जीता किसने? इटालियन राइडर मार्को बेजिची, याद रखिएगा, उन्होंने ये इवेंट जीता है। फर्स्ट टाइम ये इवेंट इंडिया में हुआ था, याद रखिए यूपी में हुआ है, ठीक है। आप देख सकते हैं योगी आदित्यनाथ अवार्ड भी दे रहे हैं। ओके, नेक्स्ट है दुरंत कप 2023, इसको मोहन बागन सुपर जायंट्स ने जीत लिया है और इन्होंने हराया किसको है? ईस्ट बंगाल को हराया है वन जीरो से। दुरंत कप एक फुटबॉल टूर्नामेंट है, ये वन थर्टी सेकेंड एडिशन इंडिया में हो रहा था। ओके, नेक्स्ट है एशियन गेम्स 2023। देखिए ये इसलिए बता रहा हूँ, अभी चल रहे हैं एशियन गेम्स, एशियन गेम्स अभी कंप्लीट नहीं हुए हैं, अभी एट अक्टूबर तक चलेंगे, ठीक है। तो एशियन गेम्स आपको पता है होंगशू में हो रहा है जो कि चाइना में है और ट्वेंटी थर्ड September से चल रहा है, एट अक्टूबर तक चलेगा। आज फर्स्ट अक्टूबर है और ये लेक्चर आ चुका है, तो अभी तक में जितने मेडल्स मिले वो मैं आपको बता देता हूँ। नाइनटीन्थ एडिशन का ये इवेंट है एशियन गेम्स का, बट ये एक बात आपको याद रखना है, एशियन गेम्स 2022 लिखेंगे हम इसको, 2023 लिखेंगे, 2022 लिखेंगे, ये एक साल पीछे चल रहा है, 2022 इवेंट है, बट ठीक है 2023 में हो रहा है, ये अंडरस्टैंडिंग के लिए। इंडिया के फ्लैग बीरर थे हरमनप्रीत और लवलीना जो हैं, हरमनप्रीत हॉकी के कैप्टन हैं और लवलीना बॉक्सर हैं, ठीक है, उन वो इस बार के फ्लैग बीरर थे किसमें? इंडिया के एशिया कप के, ठीक है। अब इंडिया के अभी तक में, अभी याद रखिए अभी और भी इवेंट्स होने हैं, ठीक है। अमूल जो है इंडिया का स्पॉन्सर है, इंडियन कंटीजेंट्स का स्पॉन्सर जो है वो अमूल है, ठीक है। अभी नाइनटीन्थ एडिशन का हो रहा है अभी तक में, till now that is on, अगर मैं थर्टी September तक की बात करूं सो इंडिया की रैंक अभी फोर्थ चल रही है। इंडिया ने अभी तक थर्टी एट मेडल जीत लिए हैं, टेन गोल्ड जीते हैं, फोर्टीन सिल्वर और फोर्टीन ब्रॉन्ज। बट जब पूरे कंप्लीट हो जाएगा तो मैं कंप्लीट वीडियो भी बना दूंगा इस पर, ठीक है। अभी तक इंडिया ने टेन गोल्ड जीते वो मैं आपको बताया तो एक बार आप गो थ्रू कर लो जल्दी जल्दी। इंडिया की वुमेन क्रिकेट टीम ने गोल्ड जीत लिया है, ठीक है, क्रिकेट टीम ने गोल्ड जीत लिया है। देखिए इक्वेस्टेरियन एक हॉर्स राइडिंग होता है, ठीक है, इवेंट होता है, ठीक है, उसमें ड्रेसेज टीम मतलब ये एक इवेंट है जिसमें इक्वेस्टेरियन में याद रखिएगा इंडिया ने गोल्ड जीता है। चारों पर्सनालिटी के नाम आप पढ़ सकते हैं, हृदय है, अंशु है, ठीक है, दिव्य की दिव्य कीर्ति है, सुदीप्ति हैं, उनके चारों की इमेज भी यहाँ पर बनी है, दो लड़कियां दो लड़के हैं, आप नाम पढ़ सकते हो, पीडीएफ में आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। शूटिंग में ten men's ten metre air rifle team ने जीता है, इसमें भी देख सकते हैं रुद्रांश है, ऐश्वर्य है और दिव्यांश है, ओके, इन्होंने मिलकर शूटिंग में गोल्ड जीता है। मनु बारकर, रिदम और ईशा ने मिलकर शूटिंग में अगेन टीम वाला गेम हुआ है। वुमेन्स 25 मीटर पिस्टल टीम में याद रखिए इन्होंने भी गोल्ड हमको जीता है, अभी तक 10 गोल्ड आ चुके हैं, ठीक है। अर्जुना चेमा, सरबजीत सिंह, शिवा, ये टीम इंडिया अगेन शूटिंग में टीम में men's 10 metre air pistol team में इन्होंने भी गोल्ड जीता है। शूटिंग में स्वप्निल, ऐश्वर्य प्रताप अगेन अखिल, ठीक है, इन्होंने मिलके men's 50 metre rifle 3 position team में हमको गोल्ड जिताया है, ओके। दस गोल्ड इसलिए मैं बता दे रहा हूं आपको। पलक ने अपन को गोल्ड जीता है वुमेन्स 10 मीटर एयर पिस्टल में, ओके। अगेन टेनिस में रोहन रोहन बोपन्ना का नाम आपने सुना होगा और ऋतुजा भोसले जो हैं, ठीक है, ये एक मिक्स डबल में इन्होंने भी हमको गोल्ड जिताया है टेनिस के इवेंट में, ओके। इंडिया ने स्क्वैश में पाकिस्तान को फाइनल हरा के टू वन से इंडिया ने इसमें भी गोल्ड जीत लिया है स्क्वैश में। सौरभ थे, अभय थे, हरिंदर थे, महेश थे, ठीक है, इन्होंने मिलके इंडिया को गोल्ड जीता है स्क्वैश में।
और शूटिंग में याद रखिएगा सिफ्ट कौर सामरा जो हैं, जो कि वुमेन्स 50 मीटर राइफल 3 पोजीशन में इन्होंने भी इंडिया को गोल्ड जीता है। तो आप देख सकते हैं कि इंडिया के अभी तक 10 गोल्ड आ चुके हैं। मैंने 10 के 10 गोल्ड आपको बता दिए हैं। बाकी इवेंट एशिया कप, सॉरी ये जो आपका एशियन गेम्स हो रहे हैं कंप्लीट हो जाएगा तो मैं इस पर भी वीडियो बना दूंगा, बट अभी तक के मैंने आपको गोल्ड बता दिए हैं। ओके, एशिया कप 2023 हुआ, क्रिकेट का टूर्नामेंट हुआ जिसको इंडिया ने जीत लिया है, श्रीलंका को हराया। और ये इवेंट श्रीलंका और पाकिस्तान में हो रहे थे, मतलब दो कंट्रीज में हो रहे थे, है ना। मैन ऑफ द मैच जो बने वो मोहम्मद सिराज बने और man of the tournament Kuldeep Singh बने। ओके, क्या देखिएगा। नेक्स्ट नीरज चोपड़ा सेकंड आए हैं डायमंड लीग फाइनल में, तो ये याद रखें डायमंड लीग फाइनल में ये सेकंड आए हैं। Okay, grand slam tennis important है क्योंकि अभी ग्रैंड स्लैम टेनिस हुआ और अभी September मंथ में जो हुआ है वो है यूएस ओपन, जो वन फोर्टी थर्ड एडिशन था, हार्ड कोर्ट में हो रहा था। इसको मेंस सिंगल में जीता है नोवाक जोकोविच ने, जो सर्बिया से बिलोंग करते हैं, और वुमेन सिंगल में कोको गॉफ ने जीता है जो यूएसए से बिलोंग करती हैं। बाकी इवेंट्स पुराने हैं बट मैंने सारे मेंशन कर रखे हैं, जैसे ऑस्ट्रेलियन ओपन मेंशन कर दिया है, फ्रेंच विम्बलडन, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, मैंने ऑलरेडी इस पर लेक्चर भी बना रखा हूँ, बट अभी जो रिसेंटली September में था वो मैंने आपको बता दिया है। ओके, है ना। Aditya L1 mission, Aditya L1 mission September month का था, इसमें मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया आदित्य एल वन पर, इंडिया का पहला सोलर मिशन, उसका लेक्चर आप देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप चाहो तो ये लेक्चर देख सकते हो क्योंकि लास्ट है, साइंस एंड टेक का इंपॉर्टेंट पार्ट था आदित्य एल वन। ओके, तो यहाँ पर, यहाँ पर आकर मैंने पूरा September मंथ, अब आप देखिए मैंने कंप्लीट कर दिया है, यहाँ तक आपने देख लिया है तो वेल एंड गुड, आप बहुत अच्छा काम कर लिया। अब आपने देखा होगा बड़ा मेहनत से लेक्चर बनाया गया है, इसकी पीपीटी बनाने में तो मैं कहूँ मेरी वाट लग चुकी है, ठीक है, अगर हिंदी में बोला जाए तो, ठीक है, बड़ा परेशान हुआ, बहुत मेहनत लगी, ढूंढा मैंने ऐसे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। इसके बाद यार जितनी बुक हो ना जाके September खोल लेना, जितने यूट्यूब के वीडियोस डले हो ना लोगों के देख लेना, एक क्वेश्चन बाहर नहीं आने वाला, सारी चीज़ें मैंने एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट बता दी हैं, ये देख लिए, आराम से एग्जाम देने जाओ, क्वेश्चन इसी से आएगा। अगर इनिशिएटिव पसंद आया, ये मेहनत पसंद आई, अगर आप कुछ हमें कंट्रीब्यूट करना चाहते हो तो हमारा क्यूआर कोड है, फ़ोनपे, पेटीएम, गूगल पे नंबर भी मेंशन है, अगर आप करना चाहें तो कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। आपको पता है मैं ऐसे ही Current Affairs बनाता रहता हूँ जिसमें ज़्यादा मेहनत रहती है लेकिन कम टाइम पे मैं आपको चीज़ें प्रोवाइड कर देता हूँ। इस इनिशिएटिव को आप पसंद करते हो तो आप कंट्रीब्यूट कर सकते हो, ठीक है। अब मैं अपने नोट्स की बात करूँगा, आज जल्दी जल्दी बात करूँगा, ज़्यादा डिस्कशन नहीं करूँगा क्योंकि ये लेक्चर बहुत बड़ा हो गया है। 14 बुकलेट्स हैं मेरे Handwritten Notes की, आप चाहें तो उनको ऑर्डर कर सकते हैं। हर सब्जेक्ट की बुकलेट्स हैं क्योंकि Current Affairs के साथ सब्जेक्ट्स भी इंपॉर्टेंट होते हैं, Current Affairs की भी बुकलेट है, आप ये सारे नोट्स ऑर्डर कर सकते हैं। Handwritten Notes हैं, इकोनॉमिक्स है, फिजिक्स है, आर्ट एंड कल्चर है, याद रखिएगा। फिर आप देख सकते हैं स्टैटिक जीके है, ये सारी बुकलेट्स जो हैं आप ऑर्डर कर सकते हैं और घर में आपको कुरियर हो जाएंगी। ओके, केमिस्ट्री है, एनवायरनमेंट है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, सब कुछ बुकलेट है ए टू जेड, और ये बुकलेट सारी Handwritten है। अब आप देख सकते हैं कंटेंट अपडेटेड है कि नहीं, ऐसा क्वेश्चन कुछ लोग बोलते हैं। अरे मैं इतना अपडेटेड रहता हूं कि आज फर्स्ट अक्टूबर है और पूरी September तक ही Current Affair बता दी।
एशियन गेम्स में अगर 10 गोल्ड मेडल मिले वो भी बता दिए, जो अभी कल रात में मिले हैं, ओके, जो थर्टी September को मिले। इससे ज़्यादा अपडेटेड और कौन होगा यार, तो नोट्स तो फुली अपडेटेड ही होंगे ना जो मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। मॉडर्न हिस्ट्री हो, एंशिएंट हिस्ट्री हो, याद रखिएगा मेरे, मैंने खुद इन नोट्स को लिखा है। अब आप सोच सकते हैं एग्जाम के लिए कितने इंपॉर्टेंट होंगे अगर आपको ये नोट्स और मिल जाते हैं तो, ठीक है। पॉलिटी है, फिजिकल वर्ल्ड ज्योग्राफी है, इंडियन ज्योग्राफी है, मिडाइवल हिस्ट्री है, कंप्यूटर है, सारी बुकलेट हैं यार। आप तो आग बंद करके तुरंत इनको ऑर्डर करो। ऑर्डर करने के लिए क्या करना है, मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया, व्हाट्सएप करो, कॉल कर सकते हो, व्हाट्सएप करिए, मैं आपको डिटेल्स बता दूंगा। कुरियर कराओ, पैसे की कमी है तो सॉफ्ट कॉपी भी बाय कर सकते हो आप। एक बात मैं बता दूं, अगर आप पैसे पढ़ाई पे इन्वेस्ट करते हो तो ये एक इन्वेस्टमेंट है, आपको इसका आउटपुट मिलेगा, ठीक है। आप वैसे हर चीज़ों में, मोबाइल फ़ोन्स में, इन सब चीज़ों पे इन्वेस्ट करते रहते हो, घूमते रहते हो, ठीक है। आप पढ़ाई में इन्वेस्ट करो, आपको इसका आउटपुट मिलेगा और ज़िंदगी भर आप खुश रहोगे, ठीक है। तो ये मत सोचा करो बहुत कॉस्टली है, कॉस्टली कुछ नहीं है। देखो थोड़ा बहुत तो इन्वेस्ट करना पड़ता है आपको, ठीक है। अगर इन्वेस्ट करोगे उसका रिजल्ट मिलेगा, नौकरी मिल जाएगी, जॉब मिल जाएगी। वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपका आज का पैसा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पैसा तो आप बाद में ही बना लोगे, कमा लोगे, कहीं से मिल जाएगा। बट अगर एग्जाम की डेट निकल गई, एग्जाम क्वालिफाई नहीं हुआ तो फिर कुछ नहीं करोगे, एक साल वेस्ट होगा आपका। इसलिए मैंने आपको बता दिया, बाकी आप अपने लाइफ के डिसीजन खुद भी ले सकते हैं, ठीक है। इसका एक मिनिमल कॉस्ट है, आप पे करके नोट्स को ऑर्डर कर सकते हैं। ये मेरे साइड से सजेशन था, सजेशन मानना हो अच्छी बात है, नहीं मानोगे कोई दिक्कत नहीं। बहुत लोग मान रहे हैं, सक्सेसफुल हैं, कुछ नहीं मान के भी सक्सेसफुल हैं, लेकिन ज़्यादातर जो मान रहे हैं वो सक्सेसफुल हो रहे हैं। तो it's up to you whether you want to accept my suggestion और नॉट। ये मेरे साइड से एक सजेशन था, फॉलो करोगे, थोड़ा इन्वेस्ट करोगे, आपको रिजल्ट्स मिलेंगे, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। याद देखिए हमारा एप्लीकेशन भी है देवाशीष क्लासेस, एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। वहां से अगर आप नोट्स बाय करोगे तो आपको क्लासेस में फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहा हूं हर सब्जेक्ट की, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, ये सब क्लासेस आपको फ्री मिल रही है। तो उसके लिए आप एक बार एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो, Dewashish classes, link description box में मेंशन है। यूपीएससी की हो, स्टेट सर्विसेज हो, एसएससी, बैंकिंग, कुछ भी हो यार, एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड करना। वहां पर जाओगे तो यूपीएससी का एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ, पूरे कोर्सेज अवेलेबल है, ठीक है। और हर चीज़ें मैं आपको प्रॉपरली पढ़ाता हूँ, अपडेटेड रहते हैं सारे कंटेंट और क्वेश्चन सिर्फ यहीं से आ रहे हैं, ठीक है। आप देख रहे हो टोटली अपडेटेड रहता हूँ, एक दिन भी लेट नहीं हुआ, तुरंत आपको लेक्चर आपके सामने लाके दे दिया हूँ। तो this is called updation, okay. So I hope ये अपडेशन आपको पसंद आई होगी। वीडियो यहाँ पर कंप्लीट हो रहा है, मेहनत बहुत की है इस वीडियो पे यार, तो मैं एक्सपेक्ट करूंगा आपसे कि इस वीडियो को लाइक ज़रूर करो। इतनी मेहनत का एटलीस्ट लाइक तो किया जा सकता है वीडियो को, और प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कर दो, इसमें ये पता कर सकें कि हम कम टाइम पर और अपडेटेड, अगर आप ऐसे ही लाइक करते रहोगे तो मैं ऐसे ही कंटेंट लाता रहूँगा। अब अक्टूबर मंथ आ गया है, ठीक है, और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोस भी आने वाले हैं, तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक ज़रूर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करो। अगर आप मेरी ये हेल्प करोगे तो मैं आपके लिए बहुत हेल्प करने को तैयार हूँ। तो टू वे कम्युनिकेशन होना चाहिए। इस वीडियो को जितना हो सके उतना लाइक करो, आपको कुछ कमेंट करना है आप कमेंट भी कर सकते हैं। सो थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।